नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online 4u पर। दोस्तों, एक बार फिर आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हो चुके हैं। अगर आपने भी प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना में रजिस्ट्रेशन किया हुआ है तो यह जानकारी आपके लिए है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि किसान योजना में आठ बड़े बदलाव किए गए हैं, जिसके अंतर्गत दोस्तों आपको दस्तावेज अपडेट कराने होंगे। साथ ही दोस्तों, जो बड़ा अपडेट हाल ही में किया गया है उसके बारे में भी हम आपको यहाँ पर जानकारी देने वाले हैं। दोस्तों, जो ग्यारहवीं किस्त है वह भी सरकार द्वारा अब जारी की जा रही है और फिर से आप मोबाइल से ekyc को कंप्लीट कर पाएंगे, यानी कि जो ऑप्शन वहाँ से हटा दिया गया था दोस्तों वह अब फिर से अपडेट कर दिया गया है। दोस्तों, काफ़ी किसान यहाँ पर ऐसे होंगे जिनको ग्यारहवीं किस्त नहीं दी जाएगी। तो दोस्तों, वह किसान कौन से हैं जिनका नाम लिस्ट से हटा दिया जाएगा और उनको ग्यारहवीं किस्त नहीं मिलेगी, वह संपूर्ण जानकारी हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देने जा रहे हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले दोस्तों हम आपसे निवेदन करना चाहते हैं कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर करिएगा और चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करें दोस्तों, बेल आइकन को प्रेस करिएगा। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू कर लेते हैं। दोस्तों, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के लाभार्थियों के लिए फिर से एक बड़ा अपडेट जारी कर दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि किसान योजना में अब तक आठ बड़े बदलाव किए गए हैं। अगर आपने भी इस योजना के अंतर्गत अपने दस्तावेज को अपडेट नहीं कराया है तो आपको दोस्तों जो पेमेंट है वह नहीं दिया जाएगा और दोस्तों आप फर्जी की लिस्ट में शामिल कर दिए जाएंगे और फिर आपका नाम भी जो है दोस्तों वह लिस्ट से हटा दिया जाएगा। यानी कि अगर आप दस्तावेजों को अपडेट नहीं करते हैं तो दोस्तों आपको अपात्र किसान माना जाएगा और दोस्तों फिर आपसे पैसे भी वसूले जा सकते हैं और आपका नाम लिस्ट से हटा दिया जाएगा, आपको फिर कभी किस्त नहीं मिल पाएगी। तो दोस्तों आपको जितनी जल्दी हो सके अपने दस्तावेजों को अपडेट कराना है। दोस्तों, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना को जब से शुरू किया गया है तब से अब तक आठ बड़े बदलाव किए जा चुके हैं। हाल ही में जो अपडेट जारी किया गया है वह दोस्तों ekyc को है, यानी कि जो पहले ekyc को लेकर दोस्तों अपडेट हटा दिया गया था और बताया गया था कि अब आप दोस्तों अपने किसी भी नज़दीकी सी एस सी केंद्र पर जाकर, सी एस सी सेंटर पर जाकर ekyc को करवा पाएंगे। लेकिन दोस्तों वह बायोमेट्रिक के जरिए ekyc को कंप्लीट कराना होता था, जो कि किसान इधर उधर भटक रहे थे। लेकिन एक बार फिर से दोस्तों जो ऑप्शन हटाया गया था ekyc का, ekyc का जो ऑप्शन हटा दिया गया था दोस्तों वह फिर से अपडेट कर दिया गया है। अब फिर से दोस्तों आप अपने मोबाइल से ही ekyc को कंप्लीट कर पाएंगे। ध्यान रहे कि दोस्तों आपका जो आधार कार्ड है वह किसान योजना में दोस्तों लिंक होना चाहिए, तभी आप केवाईसी को घर बैठे अपने मोबाइल से कंप्लीट कर पाएंगे। अगर दोस्तों आप चाहेंगे कि केवाईसी कैसे करते हैं मोबाइल से, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको एक प्रॉपर वीडियो बनाकर दे दी जाएगी, जिससे कि आप घर बैठे अपने मोबाइल से ekyc को कंप्लीट कर पाएंगे। और दोस्तों इस ekyc का एक भी रुपया आपको नहीं देना होगा। अगर आप सीएससी केंद्र पर जाते हैं तो दोस्तों आपको 50 से 100 रुपये सीएससी सेंटर वाले को देने होते हैं, जो कि दोस्तों आपकी केवाईसी कंप्लीट करेगा। अगर आप चाहते हैं कि मुफ्त में ही आपकी केवाईसी हो तो दोस्तों आप अपने मोबाइल से ही केवाईसी को कंप्लीट कर लीजिएगा। वहीं दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि जिन व्यक्तियों ने, जिन किसानों ने केवाईसी नहीं की है या फिर केवाईसी नहीं करेंगे, उनका नाम दोस्तों लिस्ट से हटा दिया जाएगा, उनको फिर कभी किस्त नहीं दी जाएगी और दोस्तों उन पर जुर्माना भी सरकार द्वारा रखा जा सकता है। अगर आप दोस्तों चाहते हैं कि आप पर जुर्माना ना हो, आपका नाम लिस्ट से ना हटे, तो दोस्तों आपको अपने दस्तावेज जो अपडेट है वह कराने होंगे, ekyc को कंप्लीट कराना होगा, तभी आपकी दोस्तों जो किस्त है वह लगातार आती रहेगी। वहीं दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक बताया जा रहा है कि आने वाली जो 11वीं किस्त है दोस्तों वह जल्द ही आ पाएगी, लेकिन यह उन्हीं किसानों को दी जाएगी जिनको, जिनके, जिन्होंने केवाईसी को कंप्लीट किया हुआ है। दोस्तों ekyc की जो अंतिम तिथि सरकार द्वारा निर्धारित की है वह 31 मई 2022 अंतिम तिथि निर्धारित की गई है। और आपकी जानकारी के लिए बता दें कि 11वीं किस्त मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक बताया जा रहा है कि मई महीने में कभी भी सरकार द्वारा ट्रांसफ़र की जा सकती है। दोस्तों आपने केवाईसी कंप्लीट की है या नहीं, आप हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा। और दोस्तों अगर आप चाहेंगे कि केवाईसी को आप अपने मोबाइल से ही घर बैठे कर पाए तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में जाकर जल्दी से कमेंट करिएगा। जितने ज़्यादा दोस्तों कमेंट आएंगे उतनी जल्दी दोस्तों हम आपके लिए एक प्रॉपर वीडियो लेकर हाजिर हो जाएंगे। दोस्तों आपको प्रॉपर तरीके से बताएंगे बारीकी से बारीकी से कि आप किस प्रकार से केवाईसी को घर बैठे मोबाइल से कंप्लीट कर सकते हैं। तो ये थी आपके लिए एक महत्वपूर्ण जानकारी किसानों के लिए। तो दोस्तों जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा। और आपसे हम ज़्यादा से ज़्यादा निवेदन नहीं करते हैं कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए, शेयर करिएगा। और चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करके दोस्तों बेल आइकन को प्रेस करिएगा ताकि आने वाला नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और उसका लाभ आप सबसे पहले उठा सकें। आप चाहेंगे आपसे ज़्यादातर मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।